एक्सरसाइज 12.3 और चैप्टर का नाम है एरिया रिलेटेड टू सर्कल। इसमें मैं आपको क्वेश्चन फोर वाला जो है ये सॉल्व करके बताऊँगी। क्वेश्चन फोर क्या कह रहा है? Find the area of the shaded region in figure 12.22 where a circular arc of radius 6 centimetre has been drawn with vertex O of an equilateral triangle O A B of side 12 centimetre as centre. ठीक है, यहाँ पर देखिए हमें एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है, यानी कि जितना भी दिख रहा है ना ब्लू पोर्शन, हमें इस पूरे का एरिया निकालना है। ठीक है, इसमें क्या क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है ओ क्या वर्टेक्स है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में ओ, ये ओ जो क्या है इक्विलेटरल ट्रायंगल का वर्टेक्स है। ठीक है, ये और प्लस ये इस सर्कल का सेंटर भी है। ठीक है, ओ क्या है सेंटर भी है इस सर्कल का और इस इक्विलेटरल ट्रायंगल का वर्टेक्स भी है। ठीक है, वर्टेक्स किसे कहते हैं, कॉर्नर। ठीक है, कोना। यहाँ पर देखिए दो ला, दो लाइन जो यहाँ पर मिल रहे हैं इस पॉइंट पर, तो इसको वर्टेक्स कहते हैं। ठीक है, प्लस ये सर्कल का सेंटर भी है। और क्या कह रहा है कि ओ ए बी क्या है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और जिसका साइड दिया हुआ है ट्वेल्व सेंटीमीटर। देखिए ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में आप यहाँ देख सकते हैं इक्वल टर्म आ रहा है। इक्वल टर्म का मतलब होता है तीनों साइड जो है इक्वल रहते हैं, यानी कि देखिए यहाँ पर एक साइड ट्वेल्व सेंटीमीटर दिया है तो ये भी ट्वेल्व सेंटीमीटर रहेगा और ये भी ट्वेल्व सेंटीमीटर रहेगा, तीनों साइड ट्वेल्व सेंटीमीटर के बराबर होगा। ठीक है, और क्या कह रहा है इसमें देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल में तीनों साइड इक्वल होते हैं प्लस तीनों एंगल भी इक्वल होते हैं, और एंगल क्या होते हैं सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, यानी कि ये भी सिक्सटी, ये भी सिक्सटी और ये भी सिक्सटी, तो एंगल भी यहाँ पर तीनों क्या रहते हैं सिक्सटी सिक्सटी होते हैं। ठीक है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल आपको समझ में आ गया, साइड तीनों का तीनों साइड ट्वेल्व सेंटीमीटर और तीनों एंगल भी क्या है सिक्सटी सिक्सटी के हैं। ठीक है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल ये हो गया। अब देखिए सर्कल यहाँ देखिए, ये सर्कल दिया हुआ हमारा यहाँ पर और सर्कल का रेडियस देखिए ये बता दिया है वो है सिक्स सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, शेडेड रीजन का एरिया निकालना, पूरे का एरिया निकालना है। तो यहाँ पर यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, एक सर्कल दिख रहा है और सर्कल के अंदर से ही एक इक्विलेटरल ट्रायंगल भी हमें निकलता हुआ दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पर तो अगर हम यहाँ पर हम एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल निकाल ले प्लस यहाँ पर यहाँ पर एरिया ऑफ सर्कल जो हम निकालेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं कि इतना जो पोर्शन दिख रहा है ना आपको, यहाँ से ये वाले ये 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 इतना पोर्शन किसका है, ये इस ट्रायंगल का पार्ट है। तो हम इस ट्रायंगल का पूरा एरिया निकाल लेते हैं, area of an equilateral triangle plus अब ये वाला पोर्शन आप हटा दीजिए क्योंकि ये वाला जो पोर्शन है ना ये तो इसी ट्रायंगल में ऐड हो, इसी ट्रायंगल में आ गया, इसी ट्रायंगल का पार्ट है। ठीक है, इस पोर्शन को आप छोड़ देंगे तो बचा क्या है सर्कल का, ओ और ये ये इतना पोर्शन बच रहा है सर्कल का, इतना हिस्सा हमको इसका एरिया निकालना है। ठीक है, तो ये क्या है, इतना पोर्शन तो हम ये तो हट गया हमारा ये, क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का पार्ट है। तो ये एक माइन, यहाँ से आप ये भी समझ रहे होंगे कि ये एक माइनर सेक्टर भी है, ये इतना माइनर सेक्टर दिख रहा है और इतना इसके बाद ये जितना भी पोर्शन दिख रहा है ब्लू रीजन वो मेजर सेक्टर का है। तो अगर हम यहाँ पर हमें एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है तो इसका फॉर्मूला बनेगा area of major sector plus area of an equilateral triangle. तो इससे हमारा शेडेड रीजन का एरिया निकल जाएगा। तो सबसे पहले हम ये कोशिश जानने की कोशिश करेंगे कि एरिया ऑफ मेजर सेक्टर हम निकालेंगे कैसे। तो यहाँ पर मैं जो डायग्राम बना रही हूँ वो सिर्फ मैं सर्कल का बना रही हूँ। ठीक है, यहाँ पर जो डायग्राम बना हुआ है किताब में वो इस तरीके से बना हुआ है।
ठीक है, पहले मैं पूरा डायग्राम बना देती हूँ, उसके बाद मैं सिर्फ सर्कल डायग्राम बना करके आपको समझाऊँगी। ये ओ है, ठीक है, सर्कल का सेंटर है, डायग्राम मेरा अच्छा से नहीं बना है, ठीक है। और यहाँ पर ये दिया हुआ है ए और ये बी दिया हुआ है और ये है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ से यहाँ जो दिया हुआ है ये पूरा वो सिक्स सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। हमें ये पूरा एरिया निकालना है, ये पूरा, ये सबका हमें एरिया निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको बता दिया कि ये इतना जो पार्ट आ रहा है, ये पार्ट आप हटा दीजिए, इतना पार्ट ये, क्योंकि ये ट्रायंगल के, ट्रायंगल का पोर्शन है, ठीक है। तो इतना पार्ट हटा देंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, जो चीज हमारे पास बनेगी सर्कल में वो इस तरीके से बनेगा। ये देखिए यही बनेगा ओ, ठीक है। और यहाँ से यहाँ कितना दिया हुआ है, सिक्स सेंटीमीटर, ये रेडियस है, ठीक है। ये डायग्राम सही से नहीं बना है, वरना डायग्राम अगर सर्कल का अच्छा से बनेगा तो ये पॉइंट जो है बिल्कुल बीच सेंटर में रहेगा, ठीक है। तो आप समझ लीजिएगा कि वो सेंटर है और ये इतना रेडियस दिया हुआ है। और ये वाला पोर्शन जो है इसका हमें एरिया नहीं निकालना है, ये वाला इसका, क्योंकि ये जो है एरिया फिर इक्विलेटरल ट्रायंगल में आ जाएगा, ठीक है। तो हमें पहले इसका एरिया निकालना है, ठीक है। तो ये क्या नजर आ रहा है हमें, ये एक मेजर सेक्टर नजर आ रहा है। और ये क्या नजर आ रहा है, यहाँ पे मैं नाम दे देती हूँ आपको, ये ओ पी क्यू, और यहाँ पर मैं यहाँ एक पॉइंट दे दे रही हूँ, इसको मैं आर दे देती हूँ, ठीक है। तो ओ पी क्यू क्या है हमारा, ओ पी क्यू, यहाँ पे मैं सर्कल जो है पूरा बना देती हूँ, डैश डैश कर देती हूँ, ठीक है। तो ओ पी क्यू आपको क्या नजर आ रहा है, एक माइनर सेक्टर नजर आ रहा है। ओ पी क्या है, माइनर सेक्टर है, ठीक है, माइनर सेक्टर हमारा। और ओ पी आर क्यू ये क्या है हमारा, मेजर सेक्टर है ये हमारा, ठीक है। ये हमारा क्या है, मेजर सेक्टर, ठीक है। तो हमें तो मेजर सेक्टर चाहिए, तो मेजर सेक्टर का एरिया हमें चाहिए। तो मेजर सेक्टर का एरिया कैसे निकलेगा, पूरे सर्कल में से हम ये इतना माइनर सेक्टर माइनस कर देंगे तो ये वाला पोर्शन निकल जाएगा। हमें तो केवल ये चाहिए, ब्लू रीजन, ये, ये शेडेड रीजन ये चाहिए। तो एरिया ऑफ मेजर सेक्टर कैसे निकलेगा, area of major sector, area of major sector क्या है, ओ पी आर क्यू। यहाँ पे लिखना भी पड़ेगा आपको, O P R Q equal to area of circle minus area of minor sector. Minor sector क्यों बोला गया है इतने को, क्योंकि ये देखिए छोटा है, आपको माइनर दिख रहा है, बहुत छोटा पोर्शन है, इसलिए इसको माइनर बोला गया है, माइनर सेक्टर। और ये बड़ा पार्ट दिख रहा है, इसको कहते हैं मेजर सेक्टर, ठीक है। तो माइनर सेक्टर, यहाँ पे एरिया ऑफ माइनर सेक्टर क्या है मेरा, ओ पी क्यू, ये है हमारा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर एरिया ऑफ सर्कल, पूरा एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ये सब हम ही जान, हम सब, हम सभी जानते हैं, पाई स्क्वायर होता है एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है, माइनस Area of minor sector, minor sector का फॉर्मूला क्या होता है? Theta upon three sixty into pi r square. तो इसमें और इसमें इन दोनों में क्या टर्म कॉमन दिख रही है? पाई आर स्क्वायर, तो इसको आप बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो अंदर क्या बचेगा? ये तो बाहर आ गया तो वन बचेगा, माइनस ये वाला भी यहाँ बाहर निकाल के कॉमन था तो बचा क्या? थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी, ये बचा हमारे पास, ठीक है। अब देखिए पाई और आर की वैल्यू कितनी है? रेडियस तो पहले से दिया हुआ है सिक्स, सिक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, ब्रैकेट वन माइनस थीटा मैंने बता दिया सिक्सटी सिक्सटी रहता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में, जो एंगल तीनों रहते हैं वो सिक्सटी डिग्री के रहते हैं, सिक्सटी अपॉन थ्री सिक्सटी, ये आ गया हमारा, ठीक है। अब देखिए ये और ये कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो क्या आया हमारे पास? पाई सिक्स का whole square one minus one upon six, ठीक है, ये आया हमारे पास। अच्छा, पाई की वैल्यू क्या होती है? पाई की वैल्यू हमारी होती है twenty two upon seven into ये सिक्स स्क्वायर है तो उसको हम दो बार लिख सकते हैं, और इसका जब हम एलसीएम लेंगे तो ये हमारा आएगा सिक्स और ऊपर सिक्स माइनस वन आएगा, ठीक है। फिर हो जाएगा twenty two upon seven into six into six into और ये सिक्स में से बन गया फाइव अपॉन सिक्स, ये आया हमारे पास। तो ये सिक्स और ये सिक्स एक कैंसिल हो गया, बचा क्या हमारे पास? Twenty two into six five जा थर्टी अपॉन सेवन, ठीक है, ये आया। इसको और अच्छे से हम इसको मल्टी मल्टीप्लाई कर ले, ट्वेंटी टू इंटू थर्टी क्या हो जाएगा? Six hundred sixty upon seven. तो ये जो मैंने निकाला है एरिया ऑफ मेजर सेक्टर निकाला है, ठीक है। ये किसका एरिया है? ये जो हमारा आया है एरिया ऑफ मेजर सेक्टर, क्या था हमारा major sector? O P R Q, ठीक है, ओ पी आर क्यू कितना आया हमारे पास? Six hundred sixty upon seven. Area है तो एरिया क्या रहेगा? सेंटीमीटर स्क्वायर में, क्योंकि यहाँ पर लेंथ सेंटीमीटर में दिया हुआ तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस वाले डायग्राम में, मेन डायग्राम में मैंने ये वाला जो ब्लू रीजन है सर्कल में, मैंने इतने का एरिया यहाँ निकाल लिया। कैसे निकाला? यहाँ अलग से मैंने बताया था डायग्राम बना करके कि पूरे सर्कल में से हम ये ओ पी क्यू, क्योंकि एक माइनर सेक्टर है, इस पूरे एरिया ऑफ सर्कल में से ये area of minor sector minus कर देंगे तो ये ब्लू शेडेड रीजन जो है एरिया ऑफ मेजर सेक्टर वो निकल जाएगा। वो मैंने निकाल दिया यहाँ पर, वो इतना आ रहा है, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है? अब हमें निकालना है इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो यहाँ मैं डायग्राम बना देती हूँ, ये है इक्विलेटरल ट्रायंगल हमारा, ट्वेल्व सेंटीमीटर है, ठीक है। और मैंने बताया है इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या रहते हैं, तीनों साइड इक्वल रहते हैं, तो तीनों साइड इक्वल है। और एरिया क्या होता है? Area of an equilateral triangle क्या होता है वो हमारा root three upon four side का स्क्वायर, ठीक है। तो रूट थ्री अपॉन फोर, यहाँ पर साइड क्या है हमारा ट्वेल्व है, ट्वेल्व का होल स्क्वायर, ये हमारे पास आया, ठीक है। अब देखिए आगे क्या करेंगे, यहाँ पे मैं इसको सॉल्व कर लेती हूँ। ये मेरा आया है Equal to root three upon four into twelve twelve का स्क्वायर है तो उसको मैं दो बार लिख देती हूँ, ठीक है। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, यहाँ पर क्या आ रहा है हमारा twelve into three thirty six, twelve three thirty six root three. तो ये हमारा आया area of an equilateral triangle, वो कितना आया हमारा thirty six root three centimetre square, क्योंकि एरिया यूनिट क्या रहेगा, स्क्वायर सेंटीमीटर रहेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने सब निकाल लिया, ये वाले ट्रायंगल का भी एरिया निकाल लिया, प्लस ये वाला सर्कल का इतना जो शेडेड रीजन था उसका भी मैंने एरिया निकाल दिया। तो इसका एरिया प्लस इसका एरिया दोनों ऐड कर देंगे तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकल जाएगा। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन का फॉर्मूला कैसे बनेगा, शेडेड रीजन वो होगा, क्योंकि ये इतना जो पोर्शन था ओ और ये सर्कल जो पूरा है यहाँ से देखिए इधर से शुरू कर रहे हैं हम, ये इसको ये क्या मैंने माना, ये मेजर सेक्टर था ना हमारा, तो ये होगा फॉर्मूला जो बनेगा area of shaded region equal to area of major sector, और एरिया ऑफ मेजर सेक्टर का मैंने एरिया निकाल दिया है, ठीक है, प्लस हमें शेडेड रीजन निकालना है तो इसका एरिया इसका एरिया ऐड करेंगे तो area of major sector plus area of an equilateral triangle, ठीक है। यहाँ पर आप इसको लिख दीजिएगा area of an equilateral triangle, ठीक है। तो अब देखिए एरिया ऑफ मेजर सेक्टर मैंने निकाला था वो कितना आया था, six hundred sixty upon seven centimetre square ये था, प्लस हमारा जो एरिया ऑफ शेडेड रीजन आया, area of an equilateral triangle आया वो कितना आया, थर्टी सिक्स। देखिए यहाँ पर मैंने निकाला थर्टी सिक्स रूट थ्री, और देखिए यहाँ पर दोनों सेंटीमीटर स्क्वायर में है, ठीक है। तो आप इन दोनों को ब्रैकेट में लगाने के बाद लास्ट में आप सेंटीमीटर स्क्वायर लिखिएगा, ठीक है। तब इससे ये दोनों जो है सेंटीमीटर स्क्वायर में रहेंगे। तो यही तरीका है लिखने का, अगर कोई दो टर्म है और उसको सेंटीमीटर स्क्वायर में लिखना है तो ब्रैकेट के अंदर लिखना है, ठीक है। तो इसको और भी हम सॉल्व कर सकते हैं, वो कैसे, यहाँ से देखिए हम यहाँ से सिक्स जो है, अगर इन दोनों में देखिए सिक्स बाहर निकल सकता है या नहीं भी आप कॉमन निकालेंगे तो आंसर आपका ये भी जो है वो सही है। फिर भी मैं यहाँ बता देती हूँ, इसको हम क्या लिख सकते हैं, सिक्स इंटू ये हो जाएगा इतना अपॉन सेवन प्लस ये क्या हो जाएगा six into six root three, ठीक है। तो देखिए इन दोनों में सिक्स कॉमन आ रहा है तो आप बाहर निकाल लीजिए, तो अंदर क्या बचेगा hundred upon seven plus six root three, ठीक है। ये हमारा निकलेगा यहाँ से, यहाँ, ठीक है, ये है। तो और भी यहाँ से कॉमन बाहर निकल सकता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर वन हंड्रेड टेन है, यहाँ पर सिक्स है, इवन नंबर है, ठीक है। तो यहाँ से हम टू भी बाहर निकाल सकते हैं कॉमन, तो टू अगर हम बाहर निकालेंगे तो अंदर क्या बचेगा fifty five upon seven plus three root three centimetre square, यानी कि हमारा आंसर है ये सिक्स टू जो ट्वेल्व और ब्रैकेट में ये पोर्शन। तो ये हमारा एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो है इसका ये निकला है। यही मुझे उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।